तो भाई welcome to our channel. और आज हमारे सामने खड़ी है अपनी bullet standard 350। आज इस वीडियो में मैं आपको इसका प्राइस बताऊंगा, इसके कुछ ड्रॉबैक्स बताऊंगा और इसके कुछ फीचर और इसके लुक के बारे में भी हम आज बात करेंगे। सबसे पहले हम इसके नीचे फ्रंट में देखते हैं तो इसका जो टायर है वो काफ़ी जो है पतला आता है, जो कि स्लिप होने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा रहते हैं। क्रोम फिनिश में इसके स्पोक व्हील आपको अवेलेबल होते हैं। इस बाइक में जो है ट्यूब आपको मिलती है, पंचर हो जाएगा तो आपको ट्यूब बदलवानी पड़ेगी। वेट हैवी होने की वजह से ट्यूब जो है फट भी जाती है अगर आप धक्का मार के या बैठ के ले जाते हो तो। और इस बाइक में जो है आपको सिंगल डिस्क ब्रेक मिल जाती है फ्रंट में, पीछे इसमें डिस्क ब्रेक नहीं मिलती है। डुअल चैनल ABS ये बाइक है। भाई हेडलाइट की बात करें तो हेलोजन बल्ब के अंदर ये हेडलाइट आपको देखने को मिलती है, जिसको आप हाई बीम लो बीम में रात को कन्वर्ट कर सकते हो अपनी ज़रूरत के हिसाब से। साइड में से देखें 5 स्पीड के अंदर ये 5 स्पीड गियर्स में आपको बाइक अवेलेबल होती है। साइड में से क्रोम इंजन आपको मिलता है इसमें। ये ऊपर आपका 3D लोगो है, बहुत ज़्यादा इसी बाइक के लिए जो लोग इसको ख़रीदते हैं क्योंकि इसका लुक जो है वो किसी भी रॉयल इनफील्ड के मुकाबले बहुत ज़्यादा बेटर है। सिंगल सीटेड ये बाइक है, बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल कुशनिंग है अकॉर्डिंग टू क्लासिक। मैंने क्लासिक भी चलाई हुई है लेकिन इतनी अच्छी कुशनिंग उसमें भी नहीं थी। साइड में से आपको इसमें यहाँ पे साड़ी गार्ड मिल जाता है। अब बात कर लेते हैं इसके इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर की। तो ये आपका मीटर रहेगा और इसमें आपको ABS का साइन मिल जाता है, पेट्रोल का और इसमें इंजन का। ये मीटर आपका जो है एनालॉग मीटर है। ये आपका किल स्विच हो गया। इस बाइक के अंदर सेल्फ अवेलेबल नहीं होता। किक स्टार्ट इस बाइक में मिलता है, लेकिन कह रहे हैं ऐसा कि भाई अपडेट हो जाएगा, BS7 हो जाएगी तो ये हटा दी जाएगी किक और इस बाइक में सेल्फ आएगा। इस साइड से आपको ये लुक ऐसा मिलेगा इस बाइक में। किक स्टार्ट ये बाइक है, BS6 model है ये। इस बाइक का प्राइस आपको 1,93,000 के आसपास मिलेगा दिल्ली में, सम गार्ड लेग गार्ड वगैरह लगा के। बुलेट 350 का आपको 3D लोगो यहाँ पे साइड में भी डिग्गी पे मिल जाता है और एयर बॉक्स की जगह पे। पीछे से क्रोम फिनिश में आपके शॉकर्स मिलते हैं। पीछे का टायर काफ़ी पतला है जो कि बहुत बड़ा ड्रॉबैक है इस बाइक के अंदर। स्पोक व्हील्स आपको इसमें मिलते हैं। ये आपका एग्जॉस्ट है पूरा फुल्ली क्रोम फिनिश के अंदर, काफ़ी अच्छा लगता है। साइड में से देखें अगर पीछे से, ये आपके इंडिकेटर है, इसका जो ढक्कन है वो ट्रांसपेरेंट है, क्लासिक में ऑरेंज आता है। पीछे से इसका ये आपकी टेल लाइट हो गई, ये भी आपको जो है बल्ब के अंदर ही अवेलेबल है। पीछे से आपकी ब्लैक नंबर प्लेट यहाँ पे आपकी फ्लैट वाली आती है, इसमें आपकी नंबर प्लेट लगेगी। इधर आपका रिफ्लेक्टर हो गया एक, और ये आपका टायर है, साइकिल जैसा आपको देखने को मिलेगा ये, जो कि बहुत ज़्यादा फिसलती है भाई बाइक। तो ऑल ओवर लुक आप देख सकते हो बाइक का, काफ़ी ज़्यादा रेट्रो लुक हैगा। ओल्ड मॉडल में भी आपको यही वाली स्टैंडर्ड देखने को मिलती थी, लोग परचेज़ करते थे पहले। काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल बाइक है, आप लोग परचेज़ कर सकते हो अगर आप बुलेट लेने की सोच रहे हो तो। बजट फ्रेंडली बाइक है क्योंकि क्लासिक वगैरह जो है सब इनसे इस वाले मॉडल से महंगी है। और भाई इस बाइक के बारे में और क्या बताऊँ मैं, इस बाइक को जो है लोग इतना पसंद करते हैं। भाई मेरे पास भी क्लासिक थी पहले, तो मैंने भी इसको बेचकर जो है अब स्टैंडर्ड ही परचेज़ कर लिया है। BS4 model है मेरी। ये भाई जो यहाँ पर खड़े हैं इन्होंने ये बाइक परचेज़ करी है, 7-8 दिन की वेटिंग में इनको बाइक अवेलेबल हो गई है यहाँ पे दिल्ली में। तो आज की वीडियो में बस इतना ही, और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लो।